हेलो दोस्तों, welcome to myYouTube channel Sujit Vlogs। दोस्तों फिलहाल honda अपनी बेस्ट माइलेज वाली बाइक्सों को एक के बाद एक नेक्स्ट जनरेशन मॉडल के लिए अपग्रेड कर रही है। इसीलिए पहले यूनिकॉर्न और अब sp 125 को अपग्रेड मॉडल के बारे में न्यूज़ निकलकर सामने आया है। पूरी इंडियन मार्केट में कम्यूटर बाइकों को लेकर कंपटीशन काफ़ी टफ हो गया है। यह सभी कंपनियाँ अपनी बाइक्सों को फुल्ली फीचर लोडेड मशीन बना रहे हैं एंड honda की बाइक स्पेशली माइलेज के लिए जानी जाती है दोस्तों। तो ये मॉडल्स माइलेज के साथ साथ एडवांस फीचर्स से लैस होती है, तो अपनी सेगमेंट की किसी भी बाइकों को, अ, सेल को ये इजीली इफेक्ट कर सकती है। तो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं बाइक में किए जाने वाले चेंजेस को लेकर, जहां सबसे पहले चेंज बाइक के नाम से ही किया जाएगा। sp 125 के new model sp 125f के नाम से लॉन्च किया जाएगा। हालांकि पुराने मॉडल को डिसकंटिन्यू नहीं किया जाएगा, दोनों ही मॉडल्स मार्केट में अवेलेबल रहेगी। बाइक के नेक्स्ट चेंज इसके इंजन में किया जा रहा है। All new sp 125f में एक 124 सीसी की सिंगल सिलेंडर इंजन का यूज़ किया जा रहा है, जो 13 बी एच पी की मैक्सिमम पावर और 12 एन एम की टॉर्क प्रोड्यूस करेगी। और दोस्तों ये बाइक 125 सीसी की बेस्ट मॉडल है और इसका सीधे सीधे टी वी एस राइडर 125 से कंपटीशन रहेगा और बजाज के पल्सर 125 स्प्लिट सीट मॉडल से कंपटीशन रहेगा। नेक्स्ट बाइक के डिज़ाइन और चेंजेस के बारे में बात करें तो honda अपनी sp 125f के लुक को सी बी आर 150R series से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड रखने वाली है, जिसके वजह से बाइक देखने में काफ़ी मस्कुलर और काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लुक्स के साथ लॉन्च होगी। जहां पे फ्रंट में रोबोटिक फेस वाली फुल्ली एलईडी हेडलाइट देखने को मिलेगा वो डीआरएल्स के साथ, साथ में एलईडी इंडिकेटर्स होंगे और एक शार्प मस्कुलर टैंक देखने को मिलेगा। साथ में शॉर्ट व्हील बेस का इस्तेमाल किया जाएगा। बाइक की साइड प्रोफाइल को देखें तो काफ़ी शानदार और काफ़ी अट्रैक्टिव लुक के साथ आती है, जहां इसे थोड़ा सा स्पोर्टी लुक देने के लिए sp 125f को फुल्ली ब्लैकआउट थीम पर कवर किया जा रहा है, जिससे कि आपको बाइक, अ, बाइक का main frame, engine area, exhaust, fenders वगैरह ब्लैक कलर्स में कवर देखने को मिलेगा। जहां बाइक में पहले ड्रम ब्रेक्स का इस्तेमाल किया जाता था, अ, उसकी जगह अब टू वेरिएंट्स ऑफर किया जाएगा। एक में आपको ओनली ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेगा और दूसरी में आपको फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलेगा विद सिंगल चैनल एबीएस के साथ। बाइक के फीचर्स को देखें तो यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलेगा। इसी के साथ मीटर कंसोल में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेंगे बाइक से रिलेटेड। साथ में दोस्तों इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फीचर्स मिलने वाला है। अगर देखा जाए तो sp 125f इस सेगमेंट में एक बेहतर बाइक होने वाली है। दोस्तों मेरे हिसाब से अगर देखूँ तो ये 125 सीसी में एक बेहतर बाइक होने वाली है आने वाले कुछ टाइम में, जिसमें आपको अच्छी पावर के साथ साथ अच्छा माइलेज, अच्छा परफॉर्मेंस मिल जाता है और लुक को देखें तो ज़बरदस्त लुक्स के साथ आती है Honda S P one twenty five F. और दोस्तों ये बाइक T V S Raider one twenty five से तो बेटर होने वाली है। और दोस्तों ये बाइक आपको 2023 के मिड में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में Honda S P one twenty five F से रिलेटेड थोड़ी बहुत अपडेट दिया। आई होप वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। अगर दोस्तों वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर और चैनल पे जो लोग पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि बाइक से रिलेटेड ऐसी अपडेट आप लोगों को मिलते रहे। तो दोस्तों मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।